प्यारे बच्चों नमस्कार, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं आप बेटर होंगे, आपकी पढ़ाई लिखाई बेहतर ढंग से चल रहा होगा। आपके एग्जाम में बार बार इस तरह का क्वेश्चन पूछता है जो जीवा पे आधारित होता है, ठीक है। आज इसी की हम बात करने वाले हैं, अतः पूरे कंसेप्ट को समझने के लिए अंत तक आप बने रहेंगे। और क्लास शुरू करने से पहले आपको भाई लोग तीन बात हम बताना चाहेंगे, ज़्यादा नहीं, जिससे आपके एग्जाम में बार बार क्वेश्चन दागा जाता है और बहुत ईजी होता है। सबसे पहला बात, आपको पता होगा कि किसी भी वृत्त में परिधि के कोई भी दो बिंदु को मिलाने वाली जो रेखा होता है ये कहलाता है जीवा। सब लोग जानते हैं इसको, ये क्या कहलाता है? जीवा। अगर हम किसी वृत्त में दो जीवा खींचे, मान लो एक जीवा हो गया ए बी और दूसरा जीवा मान लेते हैं सी डी हो गया, जो एक दूसरे को अंदर में पी पर काटता है। अंदर में कहाँ काटता है भैया? पी पर काटता है। दूसरी बात यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पे एक वृत्त मैंने और बनाया, इसमें भी अब की बार दो जीवा खींचा, एक जीवा ऐसे खींचा और दूसरा जीवा ऐसे खींचा। मान लो ये जीवा आपका है ए बी और ये जीवा है आपका सी डी। चूंकि ये अंदर में तो नहीं काटा, लेकिन इसको जब आगे बढ़ाएंगे तो कहीं ना कहीं बाहर में एक दूसरे से पी पर काटता है। कहाँ काटता है? एक दूसरे से पी पर काटता है। ध्यान से समझिएगा, यही दो स्थिति बनता है। एक स्थिति में दोनों जीवा अंदर में काटेगा एक दूसरे को, दूसरा स्थिति में दोनों जीवा बाहर में काटेगा एक दूसरे को, चाहे ऐसे काटे या ऐसे काटे। दोनों में एक बात आप याद रखेंगे कि अगर अंदर में काटे तो ई गुना ई, ई गुना ई, यानी हम कह रहे हैं कि ए पी गुना बी पी बराबर होगा दोस्त ए, यानी कि सी पी गुना पी डी का। याद रखिएगा इस बात को, इस बात को याद रखिएगा। यही चीज यहां पे भी लागू होगा, यही चीज यहां पे भी लागू होगा, यानी इसमें भी लागू होगा। अगर बाहर में भी काटा है तब भी ये पूरा पूरा यानी ए से लेकर पी तक की दूरी, यानी ए पी और गुना ए बाहर वाला बी पी बराबर होगा दोस्त ये पूरा, यानी कि पी सी गुना हो जाएगा ए वाला, यानी कि पी डी के। ये बात आप याद रखेंगे, ठीक है। इसमें बहुत क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है। दोनों को कंपेयर करोगे तो दोनों बिल्कुल सेम है, A P A P, B P B P, P C P C, P D P D, है या नहीं। एक तीसरी बात भी आप याद रखिएगा। तीसरा बात यहां पे हम बता दूं कि अगर, अगर किसी भी वृत्त में, अगर किसी भी वृत्त में एक जीवा ए वाला हो और, और एक स्पर्श रेखा हो जो बाहर में एक दूसरे से पी पर मिलता हो, ऐसा स्थिति अगर हो, मान लो ये जीवा है ए बी जिसको आपने आगे बढ़ाया और ये आपका है स्पर्श रेखा पी टी जो बाहर में पी पर एक दूसरे से मिलता हो, तो ऐसा स्थिति में आपको याद रखना है कि ये पी टी का जो स्क्वायर होगा ना, ये पी टी का जो स्क्वायर होगा ना, ये पूरा ए पी, ए पी गुना बी पी के बराबर होगा, ए पी गुना पी पी के बराबर होगा। ये बात आप याद रखेंगे, ठीक है दोस्त। हमें लगता है ये बात आप समझ गए होंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। एक दो तीन बातें, तीनों पर हम क्वेश्चन करते हैं। सबसे पहला पर यहाँ पे क्वेश्चन देखिए आपके स्क्रीन पर आया हुआ है, गौर से देखिए। कहता है उपरोक्त वृत्त में ए ई है चार, ए ई यानी ए वाला दे रखा है चार, बीई है पंद्रह, बीई यानी कि ए वाला मान आपको दे रखा है पंद्रह। फिर कहता है सी है दो दशमलव पाँच, सी यानी कि ए वाला मान आपको दे रखा है दो दशमलव पाँच, तो डीई का मान बताओ, यानी ये डीई का मान बताओ। आप पढ़ चुके हैं ना कि ई गुना ई बराबर ई गुना ई होता है, यानी आप कह देंगे चार गुना पंद्रह बराबर दो दशमलव पाँच गुना डीई। अब इसको आप काट दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा, यानी डीई का मान जो होगा वो होगा चार गुना पंद्रह बटा दो दशमलव पाँच को लिख सकते हैं, है ना, दशमलव हटाने के लिए ऊपर दस से गुना। अब इसको काट कूट कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। पचे पच्चीस, तीन पचे पंद्रह, पाँच दूना का दस, चार तिया बारह दूनी चौबीस सेंटीमीटर आपका प्रश्न का जवाब होगा। हमें लगता है ये बात आप समझ गए होंगे कि अगर अंदर में दोनों जीवा काटेगा तो किस ढंग से क्वेश्चन आएगा, कैसे आप बना डालिएगा। अगला क्वेश्चन एक और देखते हैं यहाँ पे, ये है आपका क्वेश्चन नंबर दो। और भैया ये क्वेश्चन में कहता है कि ए बी सी डी एक चक्रीय चतुर्भुज है, यानी इसको कहने का मतलब है कि यह एक भैया आपका वृत्त है जिसको में ए वाला ए वाला एक चक्रीय चतुर्भुज है। मान लो इसका नाम दे देते हैं ए बी और इसका नाम दे देते हैं सी डी, ये चक्रीय चतुर्भुज है ए बी सी डी। अब कहता है कि ए बी और डी सी को जब बढ़ाई जाती है तो वो पी पर मिलता है, यानी ए बी को आगे आपने बढ़ाया और ये डी सी को भी मैंने आगे बढ़ाया, जो एक दूसरे को कहाँ मिलता है, पी पर मिलता है। वही बात हो गया ना, अगर ये दोनों को मिटा दोगे तो ये दोनों जीवा को आगे बढ़ाने पर बाहर में काट रहा है, बस वही क्वेश्चन हो गया। अब कहता है पी ए भैया आठ सेंटीमीटर है, पी ए यानी यहां से यहां तक का दूरी ये दे रखा है कि आठ सेंटीमीटर है, पी बी छह सेंटीमीटर ये वाला दे रखा है कि छह सेंटीमीटर है, पीसी चार सेंटीमीटर यानी ए वाला मान दे रखा है चार सेंटीमीटर, तो पीडी की लंबाई क्या है, यानी यहां से यहां तक की लंबाई आपसे पूछा जा रहा है। देखने में तो बहुत ही पेचीदा लग रहा होगा, लेकिन हकीकत में बहुत ही आसान क्वेश्चन है। चलिए अब इसको हम बनाते हैं। अब क्या जानते हैं कि पूरा पूरा ध्यान से समझिएगा इसको, कंफ्यूज मत होइएगा। पूरा यानी कि एपी गुना ये वाला यानी कि बीपी, समझ रहे हैं बात को, बराबर होता है पूरा यानी कि पीडी गुना ये वाला बाहर वाला पीसी, है ना, ये पूरा गुना बाहर वाला, पूरा गुना बाहर वाला, ऐसे याद रखिएगा। एपी कितना है तो कहिएगा आठ है, बीपी कितना है तो कहिएगा छह है, पीडी कितना है, पीडी ये पूरा हमें निकालना है, ठीक है दोस्त। और पीसी कितना है तो कहिएगा चार है। अब चार दूनी आठ ये कट जाएगा, यानी आपका उत्तर आ जाएगा पीडी का मान बारह सेंटीमीटर। यही आपका प्रश्न का जवाब होगा। तो हमें लगता है ये दोनों बात आप समझ गए होंगे। अंदर में काटेगा तब भी आप बना लीजिएगा, इस तरह से बाहर में काटेगा तब भी आप बना लीजिएगा। अगला क्वेश्चन हम देख ही ले। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर तीन को देखिएगा गौर से। यहाँ पे ये जीवा को आगे बढ़ाया गया है, यह स्पर्श रेखा है जिससे ये दोनों एक दूसरे से डी पर मिलती है। क्वेश्चन में भी लिखा है।
कि जीवा ए बी को स्पर्श रेखा डी के साथ बिंदु डी पर मिलाने के लिए बढ़ाया गया है। जीवा ए बी को स्पर्श रेखा डी के साथ मिलाने के लिए आगे बढ़ाया गया है, जिससे वो बाहर में डी पर मिलता है। आगे बोलता है यहाँ पे कि ए बी है छह सेंटीमीटर, ए वाला मान छह सेंटीमीटर, बी डी आपका दे रखा है दो सेंटीमीटर, डी ई की लंबाई क्या है, ये आपका सवाल है। तो आप नहीं बना लोगे, आप जानते हो कि डी ई का जो स्क्वायर होता है, ए वाला का स्क्वायर डी का स्क्वायर बराबर होता है ए वाला का स्क्वायर बराबर पूरा यानी कि ए डी, पूरा यानी कि ए डी गुना बाहर वाला यानी कि बी डी। ये आप जानते हैं, नहीं जानते हैं तो एक दो बार इसको बना लीजिएगा, जान जाइएगा। अब यहाँ पर देखो ए डी कितना है, ए से डी की लंबाई छः और दो आठ हो जाएगा दोस्त, और बी डी कितना हो जाएगा तो कहिएगा दो हो जाएगा, यानी कि 16 हो जाएगा। अब डी का मान निकालोगे तो अंडर रूट 16 हो जाएगा, 16 का वर्गमूल क्या हो जाएगा 4 सेंटीमीटर, यानी कि आपका ऑप्शन बी सही होगा। ये सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया हुआ है, गौर करिएगा। तीन क्वेश्चन मैंने आपको बताया और तीनों क्वेश्चन आपको हम दे रहे हैं यहाँ पे खुद से बनाने के लिए होमवर्क के रूप में। ये तीनों क्वेश्चन वही क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में आया है, इसका उत्तर कमेंट्स बॉक्स में आप जरूर देंगे। आपका आंसर का प्लीज हमें इंतजार रहेगा। पहला क्वेश्चन अंदर में काटता है, दूसरा क्वेश्चन बाहर में काटता है, तीसरा क्वेश्चन एक जीवा को आगे बढ़ाने पर स्पर्श रेखा से डी पर मिलता है। और ये तीनों के बारे में हम आपको बता चुके हैं अभी जस्ट, है ना। रिवाइज के लिए इसको अपने कॉपी में बनाकर आंसर कमेंट्स बॉक्स में जरूर देंगे। और कोई भी pdf के लिए मेरा टेलीग्राम का चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में लगा हुआ है, उसको आप जरूर Join करिए। अगर चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, फिर बाद में कर लीजिएगा जब वीडियो बढ़िया नहीं लगेगा तो। ठीक है दोस्त, हमें दीजिए विदा, मिलते हैं फिर अगले क्लास में इसके आगे की कहानी लेकर। जब तक खुश रहिए, मगन रहिए। Okay, bye bye.